Welcome back to Malviya CAD solution. तो यहाँ पर देखिए एडजस्टिंग knurling tool का हम पार्ट 6 क्रिएट करने वाले हैं। तो ये एक spring है जो प्रीवियस पार्ट जो थे हमारे जॉ, उसे एडजस्ट करने में ये हेल्प करेगा। तो आप वीडियो पर एंड तक बने रहिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने एक न्यू पार्ट क्रिएट कर लिया है। तो सबसे पहले आपको फ्रंट प्लेन सिलेक्ट करना है और यहाँ पर स्केच। तो स्केच के लिए हम यहाँ पर लाइन टूल एक्टिवेट करेंगे और लाइन ड्रॉ करनी है हमें। तो इस तरह से एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे। अब इसे एज it is छोड़ देना है यहाँ पे और इसे एग्जिट कर देना है। अब हम क्या करेंगे, फिर से फ्रंट प्लेन सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर स्केच ड्रॉ करेंगे। सर्कल ड्रॉ करना है हमें और यहाँ पर इसका डायमेंशन रहेगा 2 mm। 2 mm इसका डायमीटर अप्लाई करना है आपको। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर इस सर्कल को आपके लेफ्ट साइड में ले जाना है इस तरह से। अब यहाँ पर इस सर्कल का डिस्टेंस रहेगा 7.5 mm। अब यहाँ पर इस पॉइंट को और सर्कल के पॉइंट को सिलेक्ट करना है और हॉरिजॉन्टल कर देना है। तो इस तरह से देखिए ये फुली डिफाइंड स्केच हो गया है। अब इसे एग्जिट कर देते हैं। फिर आपको फीचर टैब में जाना है और स्वेप्ट बॉस अप्लाई करना है। तो सबसे पहले हम प्रोफाइल सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट वाले कॉलम में आपको प्रोफाइल सिलेक्ट करनी है और यहाँ पर सेकंड वाले बॉक्स में आपको जो वर्टिकल लाइन है इसे सिलेक्ट कर देना है। फिर आपको ऑप्शन में जाना है। ऑप्शन में जैसे ही आप ड्रॉप डाउन करेंगे तो यहाँ पर देखिए इस तरह से सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे, शो होंगे। तो प्रोफाइल ओरिएंटल में आपको क्या करना है, फॉलो पाथ सिलेक्ट करना है। फिर प्रोफाइल ट्विस्ट में आपको यहाँ पर स्पेसिफाइड ट्विस्ट वैल्यू इसे सिलेक्ट कर देना है। फिर यहाँ पर ट्विस्ट कंट्रोल में आपको रिवोल्यूशन सिलेक्ट करने हैं और यहाँ पर नंबर ऑफ रिवोल्यूशन आप अप्लाई करेंगे 12। यहाँ पर देखिए प्रोफाइल यहाँ पर अनचेक हो गई है तो इसे सिलेक्ट कर देंगे। तो देखिए इस तरह से देखिए ये रिवोल्यूशन हमारे यहाँ पे अप्लाई हो गए और फिर ओके कर देंगे। आपको ध्यान देना जो फर्स्ट वाले हमने स्केच क्रिएट किया था वर्टिकल लाइन, तो उसे किसी के साथ भी रिलेशन उसका सेट नहीं करना है, एज it is draw करके छोड़ देना है। अब यहाँ पर इसका अपीयरेंस अप्लाई कर देंगे। अपीयरेंस में इसका मटेरियल हमें अप्लाई करना है मेटल में जाएंगे, फिर यहाँ पर स्टील सिलेक्ट करना है आपको और यहाँ पर कार्बन स्टील अप्लाई कर देना है। तो देखिए इस तरह से हमारा 6 पार्ट भी हमने क्रिएट कर लिया है। तो यहाँ पर इसे सेव कर लेंगे। यहाँ पर हमारा जो फोल्डर है इसमें सारे पार्ट हमने अप्लाई किए, तो हम यहाँ पर इसका पार्ट नंबर 6 अप्लाई कर देंगे। इस नाम से हम सेव कर देंगे। तो इस तरह से देखिए हमारा पार्ट 6 क्रिएट हो गया है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए गुड बाय।